एक बार फिर इंडियन टेलेविजिन पे दुनिया का सबसे बड़ा कुकिंग रियालिटी शो मास्टर शेफ इस बार और भी बड़ा और भी बहतर कमान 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 गो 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 वर्ड के कोने कोने से 16 टालेंटेड होम कोक्स कॉम्पीट करेंगे एक दूसरे से ताइम से और अपने आप से सबकी नजर मास्टर शेफ इंडिया के टाइटल पे लेकिन ये सफर आसान नहीं होगा यहां कदम कदम पर टेस्ट होंगे उनके कुकिंग स्किल्स और परखा जाएगा उनका हुनर आज आप लोग पुलीस ऑफिसर और केडिर्स को अपने हाग से बना हुआ खाना खुद खिलाएंगे कुकिंग की कॉलिटी को कुकिंग के पैशन को और कुकिंग की मुश्किलों का डेवल अप करने आएंगे दुनिया भर के रिनाउंड शेफ्स आज आपको एक हेड़-on बाटल करने पड़े और सपनों की फ्लाइट टेक आफ करेगी ऑस्ट्रेलिया के लिए कुछ भी ओर्डिनरी नहीं होगा और जो एक्स्ट्राइडिनरी होगा वही होगा मास्टर शेफ इंडिया वो घड़ी आ गई दो मोमेंट अफ टूथ इसे का बहुत जादा इंतसार था मुझे करने की में जो सपनाएखने बनाने काम त online को ब्रूरा गरने बाला हूँ मैं इतना खुश हूँ इतना खुश हूँ बहुत खुश हूँ मेरे जहां से आई हूँ वहां से इसमुकाम तक पहुँचना मेरे दिया बहुत बड़िपाती ही डिर जीनी शुरी आपका पॉचितिव था गूकिव मेचा है, वाँ आपका झाहिक आपका निए भू है वाँ वाँ ऑज गाँ गाँ एक किचन है और सिफिए जेतरी है मैं जहां देख रही हो, मेरी नजर जहां जहा रही है It is such a pleasure and it is such an honor कि मैं इस kitchen में हूँ और आज में इस kitchen में कुप करने बाली हूँ Amul presents MasterChef India आपके सपनों की तरफ आपका पहला कदम ये है MasterChef Kitchen Come on guys, loud up! It doesn't get bigger than this guys जब हम आपसे पहली बार मिले थे तो आपको ये एपरंस दिये थे अब MasterChef India Season 5 के विनर को मिलेगा में को ज़र पता मी क्या होगा और जैसे वो इसको रोटेट कर रहे है तो अंदर एसे रहे है कि ओ, जैसे वो रोटेट हुआ, सब लोगों के मूँ बस खुले के खुले रहे के ओ, मैं गाद, इस दे मास्टर शेफ कुट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् इस रेस्टरॉंट के किचिन में प्रोटेशनल्स के साथ काम करने का मौका उसके साथ काम करना, उसका गाइडन्स लेना, वो एक ऐसी ओपरचुनिटी है कि किसी और को कभी नहीं मिलेगी आप सब के पास अपने नाम का एप्रन है लेकिन कोई एक ऐसा शक्स है जिसके पास एप्रन तो है, लेकिन उस पर कोई नाम नहीं शीलक्ष्मी जी, अब हर चालेंज में कुक करेंगी, लेकिन जीतने के बावजूद आपको एलिमिनेशन चालेंज में भी कम्पीट करना पड़ेगा मुझे तब समझ में आया कि ये नाम मुझे लेना इतना आसान नहीं है, पर फिर बे मैं लडूंगी अगर आप इस हवते इलिमिनेट नहीं हुई तो आपको मिलेगा अपने इस एपरिन पे अपना नाम थांकियो सर्थ और अब बारी है, मास्टर शेफ किचिन के पहले चालेंज की आप सब के स्टेशन पे रखा है एक बॉक्स ये है, मिस्ट्री बॉक्स मिस्ट्री बॉक्स इस मिस्ट्री बॉक्स में से आपको कम से कम चार इंग्रेडिट्स का इस्तमाल करना ही है पयार है आप लोग अपने अपने मिस्ट्री बॉक्स खोल के देखिये आप अपने जो इंग्रीडेंस अंदर हो वो मेरी स्टाइल अफ की को कॉप्लिमेंट करें आज के मिस्ट्री बॉक्स में है इलाइची केला यानिकी छोटा मीठा केला पालक, बीटरूट यानिकी चुकंदर, और इंज यानिकी संत्रा हरी मिर्ची, फ्रेश धनिया, कच्छी घानी ओयल, बादाम, चक्री फूल यानिकी स्टारनीस, और साथ में है चिकन मेरे दिमाग में बहुत सारी रेसिपीज आने लगी, मैं सोच रही हूँ कि मैं कैसे उसको कंसॉलिडेट करूँ और कैसे उनको यूज करूँ, टु दे मैक्सिमॉ अभी विकास ने आपको रूबरू कराया आपके इंग्रीडिएंस के साथ, कहीं नहीं मैं और ज़रावर थोड़ा लेफ्टाउट फील कर रहे थे हमारे पास भी एक मिस्टरी बॉक्स है कि इसके अंधर कि इतना बड़ा इंगिटेन क्या वासकता है यह हैं कोकिंग एकिपमेंट्स इन सारे एकिपमेंट्स में से आपको कम से कम दो एकिपमेंट्स का इस्तमाल करके अपनी डिश मुकमल करनी है यानि चार इंग्रीडिएंट्स, दो एकिपमेंट्स और सिर्फ एक डिश यानि फो टू का वान इस डिश को प्रपेर करने के लिए आपके पास हैं 90 मिनिट्स और इन 90 मिनिट में हम लोग हर स्टेशन पे आएंगे, आपकी प्रोग्रेस चेक करेंगे और फिर सिर्फ वही पाँच दिश टेस्ट करेंगे जो हमें सबसे ज़ादा प्रॉमिसिंग लगेंगी और जो हमकुक इस चैलेंज को जीतेगा, उसे अगले चैलेंज में मिलेगा एक बहुत बड़ा अडवांटेज ये चैलेंज में जीतना चाहती हूं और वो अडवांटेज भी ताकि सेकेंड चैलेंज में मुझे बाकी कंटेस्टेंज के ऊपर एक एज मिलें MasterChef Kitchen का पहला चैलेंज 4, 2, 1 और आपका समय शुरू होता है अब, come on, go मैंने बाबूस तीमा पिक किया मेरे दिमांग में इमेडियतली नूडल्स के बारे में तोट्स आने लगी तो मैंने सूचा कि पास्ता मेशिन से नूडल बनाओ आज मैं बनाने बारी हूं डिजर्ट फ्लाटर आइस क्रीम होगी जो स्मोक चिली और धनीय की फ्लेवर की होगी और उसके साथ में तोड़ा सो औरेंड जेस्ट भी तालूगी और उसके साथ बीटरूट का हलवा होगा और मैं चाहती हूं कि मेरी पहले चैलेंज में मेरी डिश भी चकी जाए तो मैं अपनी पूरी जी जान लगाने वागी हूं अजया हूं कि अजया हूं कि सुछ ठीम खास लगी एक चीज मुझे आपकी बहल खास लग रही है आप बिल्कुन हरभणात नहीं करें बना क्या रहे हैं अब आज मैं बनाना सफास्टर काई बना रहा हूं वो था क्लासिक अमेरिकन डिजर्ट है तो उसको मैं थोड़ा सा डीकंस्ट्रक्ट कर रहा हूं, जो कि I think मेरी खास्तियत है डीकंस्ट्रक्ट करना हूं तो मैं ये उप्पम का पान को इस्तमाल करके डच पानकेक्स बना रहा हूं उसके अंदर मैंने और इंच असका फ्लेवर डाला है बजेड़े इनिफ, आपचिणी को इस तरह से वाफल्स करैंशे करना इस वेरी क्रीड़। तो जाब्स्त तक्रिय। HomeCooks! अजक अबस्देश क करने के लिए लाग्वल्ड इससे थेत्वेन बनुआने करों के लिए के बचें पूरे 45 मिनूट्स प्रषिका इसक्राइन आप लूटे है समैंथा जिसे करेंगा तुम अब क्षेघ्ट गॉन जिसे लाट आम अभर्ण और इसके लोगत मैंने इताली मराइन अब लोगता बाइन वोगतात एम लाड़ी जिसे अप्रश खेज मेराएं 20-25 और उन्यों टेस्टिट हो गायज कोज अईर ग्यून संवा एय। कि जूझे मोद्वी नाम अनॉंस कर। ज्या बनारे है? मैं बीडर आओड़ आओड़ स्कम जस þया क्या जेक बारे डिंद है बीटर थ्यूर ध्यू? प्रेलेन, इनुछ. कुछ बिल्कुल इसी तरह की चीज बिल्कुल आपके पीछे समान्था भी बना रहे हैं. इकुप्में कॉन सा यूज कर रहे हैं? मैं ब्रोडो यूज कर रहा हूँ. एंड टार्ट्स. तो आप टार्ट शेल में टार्ट बना रहे हैं? यह यहां. इनुए? यहां. समान्था भी बिल्कुल वही कर रहे हैं. रहे हैं तरह तरह एपकेश नहीं टार्ट्स. बिखना तो यह है कि आप दोनों में से जिश किसकी हमें जादा पसंद आ कि है. अल बेस्ट! मेरे दुमार में इस ट्रेस्ट डबल बिल्डप वा बड़ वा बड़ मुझ अगर उसको और कुछ नहीं मिना बनाने के लिए है या मात्यों की किछन में वही चीज बना दी जो में बना रहा हूँ I come to know की जो मेरे सामने अजे है उसकी सेम कंपोनें ये पहले से ही मुश्किल चालेंज था and I think now I have even more pressure Home Cooks, एक घंटा पूरा हो चुका है आपके पास सिर्फ तीस मिनट बाकी है अभी लाक्षा जी ये शेफ देख तो गए मेरे को बढ़िया सी आपने बना दी है रवियोली ये शेफ हाड नी थोड़ी थी बड़ी मोटी नी है बहुत जादा इसका तरीका हाथ है आपको बता तो मैं चोटना सा टेक्ट हम अब हाथ लगा कर बता सकते है है हाथ लगाएं बहुत थिक है और जी होगा कि लगए मूं में मैदा ही मैदा खा रहे हैं अब फ्लेवर कोई नी होगा ऑगा अपर तया को देख एगा है मैं ये अपको दिया अमल का नुस्का मैंने फर्स कर्ट बनाया था उसकी कंसिस्टेंसी अच्छी नहीं थी I was hoping कि आटीस जो सेकंड ट्राय है उसमें अच्छा बन जाये लेकिन सेकंड वाला वस एवन वर्स वो कम्प्लेटली अनुसिबल हो गया था मुझे दूस्ती रेलाइशन हुई कि कर्ट भी नहीं बनाया है उसके साथ क्योंकि वो औरेंज एक इंग्रीडियन था मुझे जो यूस करना था वो नहीं होगा डिश्पे तो I have only three ingredients from the mystery box. Right now, जो first thing दिमाग में आया is to use the banana in my dessert. Homecooks, MasterChef की किचिन के पहले चैलेंच के आखरी पांच मिनटे अखरी पांच मिनटे Come on guys, this is now or never. Aashima, are you done? Yes chef. Yes chef. Yes chef. Why? Come on, come on, come on. Now, you should start your plating. It's time to put your dreams on the line and some good food on the plate. Come on. Dinesh, are you ready? Almost. हांच के आखरी एक मिनट, साट सेकिन आपके पास, इस तम पापके प्लेट साच जानी चाहिए. होमकुक्स अंकरी दससेकंद, दस, ना, त, साथ, छे, पाँछ, चार, टीन, दो, एंग, that's it, please step back from the counters. सब्सक्राइब एक तम वैसा ही लगा जैसे मने सोचा ला सब्सक्राइब दिश इन्हीं संदर बनी हुए और सबने अलग इनोवेशन अपनी डिश में डाला है तो जैसा कि आपको हमने पहले बताया था कि आज हम सोला नहीं सिर्फ पांच डिश टेस्ट करेंगे इस वगत फर्स आने की होड नहीं है इस वगत होड ही है कि मेरी डिश जो है वो जजिस उठा के कम से कम खाये तो सही जिनका मैं नाम लेन वाला हूँ वो अपनी डिश हमें पेश करेंगा अनगा इस वेरी एंकरेंगिंग उन्होंने इडिश इस काबल समझी की वो टेस्ट करेंगे अनगा जी आपके डिश का नाम क्या है मेरी डिश का नाम है इस मीट वेस्ट मैने चार से जादा इंग्रेंटिंस उस करें बीट, मिर्च, धनिया, आमन्स, बनाना और इसके दो चीजे मैंने हटके की मैंने ब्लो टार्श का इस्तमाल करके चिली को स्मोक किया और उसके बीज निकालके मैंने वो चिली और सिलांत्रों के साथ इंफ्यूस किया था आइस्क्रीम Oh, interesting. So, देखे हैं, ये combination कैसा रहता है? सुनने में अटपता लगता है के धनिया और चिली के फ्लेवर की आइस्क्रीम But let me tell you, this ice cream just blew me away. Thank you. बहुत अच्छे फ्लेवर्स है इस ice cream के जो sense of balance है तीखे का, मीठे का, और धनिये का, is just mind-blowing. Thank you, chef. Dessert is not my strong point. और डिजर्ट बना के ऐसी डिश सेयार करना जिशे जिशे को पसंद आए, ये मैंने सपने में नी सुचा था. All right, homecooks. अबली डिश. हमारे सामने लेकर आएंगे, Ajay. में एक्दम शॉक्ट रह गया कि, वह, मेरा नम. में अपर डिश को देखता है रह गया. और मुझे भूली के में अपर डिश लेकी जाना है महाँ पर. क्या वह एक्सपेक्ट नहीं किया था? बिलकुल दी. क्या है. इस चिली फ्लेवर्ड टार्ट क्रंबल, औरेंज कर्ड, बीर्टूड आइस क्रीम, स्टार लिनीज के साथ, और एटली मेराइन. अपर डालते वक्त अपका हाथ कही जिप तो नहीं हो गया थोड़ा सा. मुझे लगता है कि आपने शायद अपना पूरा डोंगा इसी के अंदर मेरांग के अंदर ही ढाल दिया है. मेरांग में कई बार लोग ब्लोटॉच उस करते हैं, आपने ब्लोटॉच उस करे थी? मैं सोचा है ब्लोटॉच के टाइम कली मेर बुत कम था, तो वो ब्लोटॉच का आइडिया मुझे स्किप हो गया. आमन्चिक्की? आमन्चिक्की? अजे, आपने सीधा मुझे विल्ली की सर्दियों के याद दिला दी. गचक. गजक. रेवडी. रेवडी. वेरी वेलमेड. सॉल्ट का बैलन्स अच्छा है. मिठा कंट्रोल में है. लुकिली. फिरैंगी तरह नहीं. थैंकि. वेड़ जॉब. थैंकि. थैंकि. पहले कुछ चैनलज में मेरा दिश टॉप 5 में आया. लेट सी अब किसको अदॉन्स में निता है. आप जिनके डिश हम टेस्ट करने वाले हैं, वो हैं, समान था आपकी. पहले कि अब जुद बाक क्यूंकि मेरा कर्ड नहीं है प्लेट पेज. शेफ आज मैंने बीटूट और स्टानीस आइस क्रेम बनाया हैं, बिट आमन क्रूम, इतलियन मरेंग, एंद कंडी बनाना. जब दू डिश एक जैसी चूज होती हैं, तो एक पर्फेक्ट स्टैंडर्ड मिल जाता है तेस्स करने के लिए के कौंसी बहतरीन है. कॉस्वेस. लमी ट्राइड आउट. अगर हम दोनों के डिश में केमपैरेजन होगा, तो अगर उसको अड़िश मिलगे, तो मेरा लॉस हो जाएग. क्रम्बल इस वेली गुर, राइड अमांट अफ शुगर. यह टेस्करने के बाद, हमेशायद और सोचना पड़ेगा, के इन दोनों में से, जादा बहतरीन दिश कौंसी है. बुट जाब. Thank you. I was so scared, की मैं दिश इस तू सिंपल, but you know what, that is what got me to the top 5. हमारे अगले हूंकुक, वो है आशिवा. यह एक खटी मिठी मिलिफूई है, and with chili and coriander ice cream. मिल्फिय का मतलब पता है? Thousand million layers. Million layers, यानि बारीक बारीक पतली layers. मिल्फिय इसको बोलना शाहिद ठीक नहीं है. नाम गलत है. डिश का टेस्ट रबल होना चाहिए. कॉरियांडर, chili, ice cream. कॉरियांडर और chili, जो अकसर हमें सबजी के दाथ free मिलती है. आज वही धन्या और हरी मिर्च एक ice cream को lift कर रही है. Thank you, sir. Thank you. Great effort. Very well done. Thank you, sir. अब बारी है वोस्त लास्ट इश्ट. मैं बस होग करी हूँ की अगला नाम मेरा हूँ. अगला नाम मेरा हूँ. पांच्वी डिश्टों हम टेस्ट करेंगे. वो है... इनिश. इनिश. जबारी हूँ. मैं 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 मंचेस्टे में पलाबढ़ा हूँ. लेकिन मेरे रूट्स नवसारी गुजरात में है. मैंने लॉप पड़ा था, क्यूंकि मेरे पैरेंट्स यही चाते थे, कि मैं एक वकील बनूँ लेकिन मुझे हमेशा सही पेष्टी शेफ बनना था उसको खाने मेने पहले सही बोट सौक था चोटा था ने तब से मुझे कीचन में हरफ करने लग जाता था मैंने दखा अकिला जा रहा है सो हमको दो फिकरो रही है मैंने हमेशा यही सपना रहा है कि मैं इंडिया में एक अर्टिजनल पेटिसरी खोलो और मास्टर शेफ यह सपना पूरा कर सकता है मापापो के दुआ है कि आप जित के आए कि आपने कैरमल का स्टमाल किया है निरिया पंप स्टाइल में पर बना के अपने अपने डश डिजर्ट का बहुत जबरदस्त है क्योंकि आपने गरम-गरम के जो इसके उपर लगाया तो थोड़ी दिर के बस सेट होगी वह एकलेर के तरह तो उट्यों के टाफी का टेस्ट आरहा उसमिस तार इनीज बहुत जादा प्रनाउंस अप्छा ओज्वादा प्रनांस्ट आज जिस भाते में सबस्दार था अपसे आपसे यूवर्टे ज़र्टी नहीं एमने किसी को डिसपॉइं नहीं किया एम्हपी इसम्हंपी नहीं that I kept the judges happy. MasterChef Kitchen का पहला चालेंज। The HomeCooks, जिसकी डिश MasterChef Kitchen का पहला चालेंज जीती है, वो HomeCook है, Dinesh! सारे डिश्स बहुत अच्छे है, लेकिन जजज इसको मेरा सबसे ज्यादा अच्छा लगा, बहुत बड़ा confidence boost है, यह शुरू आती अच्छी है. So, Dinesh, रेडी अपने advantage देखने के लिए? जी, sir. आईए हमारे साथ. इस टाइम दिमांग में चल रहा है कि Dinesh, क्या ingredient फूस करेगा अगर उसे मौका दिया जाएगा, तो सबजी लाएगा या बल लाएगा. Dinesh, अभी सिर्फ आपको यह पता चलेगा, कि अगले चैनलेंज में, आपका कोर इंग्रीडियंट क्या है? अजये, Okay. Are you ready? Jisha. This is Butter Beans. इसे का जाता है हिंदुस्तां किछ एरियाँ में वाल? वाल, जये है आपके चैनलेज़ का कोर इंग्रीडियेंट. Jisha. इस अद्वांटेज के वच्छे से मेरे चांसे और बढ़ गई है आपके में एक बात अच्छा सा जिश बना सकता हूँ. पर मैं आपको कुछ और दिखाना चाहते हूँ. Okay. Ready? Jisha. यह है फ्लेवरिंग एजेंट की एक ओप्शन. कोका. Jisha. यह आपका दूसरा फ्लेवरिंग एजेंट करी लिएस. और यह तीसरा फ्लेवरिंग एजेंट है, केसर यानि की साफरत. आपका एडवांटेज है कि इस score ingredient के अथर, आप छूस करेंगे अपनी मनमर्जी का फ्लेवरिंग एजेंट और बाकी के होमकोक्स वो फ्लेवरिंग एजेंट यूस करेंगे, जो आप चुनेंगे उनके लिए. जी, शर्व. अब मैं थोड़ी राजनीत्री के बारे में सोचने वाला हूँ. अगर मैं दूसरों के लिए ये मुश्किल चैलेंज बना दू, तो मेरे लिए आसान हो जाएगा. दिनेश, इन तीन फ्लेवरिंग एजेंट्स में से ऐसा कौन सा फ्लेवरिंग एजेंट है, जो किसी भी डिश में हम देखना ने चाहते हैं? At the end of the day, ये एक कॉमपेटिशन है, तो मैं बेवकूफ नहीं हूँ के मैं इतना आसानी से ये कॉमपेटिशन सब को देने वाला हूँ. And boom! The kokum goes out! Dinesh ने सब पहला क्लोश को कम पे जाके रख दिया, जिसके लिए मैं होब कर रही थे कि वोगी इंग्रीडियन चला गया. And Dinesh, आपकी डिश में हमें कॉनसा फ्लेवर बिल्दावान है? I have to tell you, I have to know how to go, how to make a good dish with this. So, you will use 15 people to use saffron to make your ugly dish. Saffron is a very difficult ingredient, मैं के साथ कुछ भी क्यासी कंबाइब करूंगी, I am so scared. I have been working with Kunal for 6 years, Kunal को साफरान पिल्कुल ना पसंद है. I don't like saffron. Make me fall in love with saffron. That's your challenge. Yes, chef. I am thinking that Kunal को साफरान पिल्कुल पसंद नहीं, मुझे बिल्कुल पसंद नहीं. अब मैं कैसे उनको प्यार करवाँ इससे यार? ऐसे हावाजे, यह लो, saffron करो प्यार. आप सब के बास हैं 60 minutes. जिसकी डिश सबसे अच्छी होगी, वो हूमकुक, अगले चैलेज्ज में पार्टिसिपेट नहीं करेगा. और जिसकी डिश सबसे वीक होगी, वो जाएगा सीधा elimination में. श्रीलक्षमी जी के साथ, एक और बात बता देता हूँ आपको, आपके सामने है, अमूल पार्लर. आप इस पार्लर में से, आपकी मन मर्जी के कोई भी ingredients, चूज कर सकते हैं, लेकर आपके बास होंगे सिर्फ पार्च मिल्ट. इसे कहा जाता है, invention test. यानि कि आपको अविश्कार करना है, एक नए टिश्कार. If you're ready, then your time starts now. मुझ आपकू शाम् यानि कि अबनाता है, जहांड मसाला है, बहुत बीडे। जहांड डीरी प्राडट्स रखे हैं, वहां भी बहुत बीडे। सब्ड़ी के सेक्शन ते रगया, सामने आलूदी के बडिय। यान मै आया कि कि भाई, हम जो रोस्टी बनाते हैं, उसमें कभी राज़ा बर देते हैं, कभी पीस बर देते हैं, वाई नोट वाल? कमान गाइस, कर आए! वोमकुक्स, सिरफ पच्छपन मिनिट बागी! मैं फड़ा फट एक्विपमेंट पांट्री तरफ भागी, सबसे पहले पास्ता मिशीन उठाई, क्योंकि मुझे पाता है, मैंने पास्ता बनाना है क्या एजिए भी सब्हा है, मैं बार बार जदेश कहते हैं, दिल, जूबा, नजर, दिल, जूबा, नजर तो मुझे दिल जीतना हिए, इस्थर करना है, नजर पर भी सब चाहिए में बना रहा हुआ एक बॉटरमär बना रहा लोहाँ दॉटरह के लाड़ बने और शवाथ बना रहा है एक साफरी नग्राथा लोहा उए अपका एक अरबिक विन यगोगफ साफरीण तेप के लिएयोग्नी टाओं I'm actually pretty cooking with butter bean, and I like saffron a lot so I hope I make a good sauce to go通 प्रेडिक्शनल पॉंग पर गोल्ड जी जाता है तो अगली परफ़ॉरमस उसकी उससे बहतर होनी चाहिए उससे एक्टेशन बहुत बहुत जादा होती है जी शेब मुझे उस्टिका जाया है ठीकाजा जाया है तीकाफिटन्स मेरे ओपर प्रैशर है लेकिन मैं confident हूँ कि मैंने अपने लिए एक easy ingredient चुना है दूसरे contestants को एक difficult चीज़ दी है, staff wrong दिनेश ने जो choose किया सभी के लिए मुश्किल होगा उसे मालूम था imagine भी निकर सकते कोई भाई वाल को के सार के साथ क्यों पर आएगा Home Cooks, अब सिर्फ 25 मिनट बाकी है कबार आदा हंता चला किया है, ना मेरा पास्ता रेडी है ना मेरे बटर बीन बॉल्स रेडी है मैंने फटा फट दो अपना मिशीन में डाला और फिर उसमें स्टक हो रहा है, उसमें चिपक रहा है तो फिर ठीक से निकल नहीं राए, फट राए मैंने पास्ता को एक बारी रूल किया, दो बारी रूल किया फाइनली थोड़ा सा कुछ रिलीफ लगा कि कुछ तो बन रहा है अट लीस्ट मैं कुछ प्लेट पे तो डालने लाए, बन जाएगा बनाने की कोशिश कर रही हूँ और सैफरन क्रीम सास अब कर दो क्या करेंगे याप कुछ मीथा बनाना चाहरे थी आप किती डिशे बना रहे हैं? मैं दो डिशे बना रहे हैं अच्छा आपको इबात का धाम रहे हैं जब उन कोई भी डिश को जज़ करते हैं उससरब इस पे बेस्टी आपने किती डिशेद बनाई हैं बिल्कुल हम एक दिश की परफेक्शन को जज़ करते हैं जी, that's what I'm going for आज मैंने शिक्स एलमेंट्स प्लां करें अगर मैं उस पे एक्जिक्यूट कर पाती हूँ तो मुझे पक्का यकीन है कि मेरी डिश सेफ हो जाएगी पट अगर मेरे से गलती हो जाती है और एक पी ऐलमेंट चूप जाता है तो सीधा ऐलमेनिशन चैलेंज में जाने के चांसे से I'm really hoping कि ऐसे ना हो HomeGoods, आखरी दस मिनिट इस वाथ आपका खाना प्लेट पर सजना चाहिए Come on guys, start plating, come on जापनाथे अलमुस्ट रड़ी है और मेरे कबाब भी ठंड़ हो गया है तो मेरे रेड़ी कर दूँगा दिप मेरी एक थायार है Pongal is ready मैंने देखा कि उसमें पेपर का बहुत ही सटल फ्लेवर है सॉस बहुत ही क्रीमी है बाटर बीन और साफरन का बहुत ही अच्छा बैलंस है सॉस में I was like really happy and I had to put up a Gullu-Bring dish Home Cooks, आखरी दस सेकिंड दस, नौ, आथ, साथ, छे, पाँच 4, 3, 2, 1 That's it, please step back from the counters Siddhar, अपनी देश लेकर आईए Thank you केशरी वाल कबाब with paratha That's the name of my dish एक Arabic योगर्ट डिप, वो भी केशरी है साथ में एक मिंट कोरियंडर चटनी का ग्लीज मैंने देनी कुश Siddhar, I love the way जिस तरीके से आपने वाल का इस्तमाल करके ये कबाब बनाया Thank you, chef इसके इंडर साफरन का फ्लेवर उभर कर आ रहा है And बुझे साफरन कुछ खास पसंद नी है I love this dish, beautiful Thank you so much, chef Good job Thank you सबसे पेला थौट कि मैं इलिमिनेशन में नहीं जाओगा I've made a pongal बनाया इसमें जीरा और पिपर है, और बटर and कशवान Authentic Pongal, कितना स्पाइसी होता है Peppers जाद होता है कितना स्वाद है क्यों इतनी काली मरें? पता है, the pepper level is pretty high. इतना के saffron और वाल का फ्लेवर किल कर दे? मैं. इस रिष्ट के अंदर, तीन फ्लेवर हैं जो उभर कर आ रहे हैं. पहला, पेपर, दूसरा, पेपर, और तीसरा, पेपर. जरी, बज़े बिएपर मुझे कोई फ्लेवर में या रहा है. तो कहाँ. इस कॉंटेस में बालन्स करना बहुत ही जरूरी है. आई बिए प्लेवर्स प्लेवर्स करना बहुत ही जरूरी है. आई डोन जो नो वाव थापन. Archiva, ठेष्लाए काँ प्लेवर्स मिल चाहिए. प्लेशन थकाँ तराष्टा सूरा झाता. आई चाहिए. अर्षवाँ लाव्यर से.. I'm sorry to say नहीं मुझे इसमें बटर बीन्स का पॉपर यूज दिखाई दे रहा है और नहीं साफरन का जादा फ्लेवर तीनों जजजस को डिश इंपिस नहीं क्या पाई टैक पिसी की वीज एलिमिनेशन राउंड मुझ से गादू नहीं है यह वाल के रोस्ती है सातमे चत्नी और कोकलत राइस विज जयगरी विज जयगरी जयगरी मीठे चावल जी अजी परस्नली मुझे रोस्ती बहुत पसंद ए उसके अदर जो वाल का बाइट है एक्सिलेंट, जो चावल हैं, उसके अंदर केसर भी है और गुड भी है, एक बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन है, ये डिश एक बहुती सोची, समझी, बहुती सूलजी, बहुती टेस्टी डिश है Thank you, sir. Pradeep जी. जी. आज आपने इस राइस दिश के जरिये, अपने बच्पन और मेरे बहुत ही प्रियर, दादाजी की आद दिलाई. I'm very honored. I actually feel like coming and giving you a hug. Yes, sir. मेरे डिश का नाम है, फ्लेवर्स वाल-to-वाल. सेंटर में है, वाल रावियोली, with साफरन क्रीम सॉस. उसके साथ में है, वाल भजी, with green mango chutney. Anaga. Yes, sir. साफरन क्रीम सॉस में, साफरन स्टार है. रावियोली में, वाल स्टार है. और इन दोनों से भी, बेटर चीज मुझे लगी, आपकी यह सॉस. Thank you. अब आपके पास आया, तो मैंने आप सेकाता है, मुझे एक परफिक डिश चाहिए. आपने क्लोज टू परफिक ती. Thank you, chef. मैंने हर बार यखनी, नौन वेज के साथ खाया है. पहनी बार बेजटेरन खाया. बेज़ब. मुझे नी बता हिंदुस्तां में डोस्ता का स्थमाल किस ने गार्निश में किया था, तो उस हिस्ट्री में आपका नाम परेले दिखा गा चुका है. Thank you, chef. I'm surprised, because to wal or saffron के साथ आपने सॉस तनाई, it's beautiful. Thank you. Good one, Samara. It looks really good. Thank you. Thank you. Thank you. In the previous challenge में, मैंने खुद के लिए एक बहुत हाई स्टैंडर्ड सेट किया था, और जजजी बहुत खुश थे. But now, I've let the standards slip. Home Cooks, अब वक्त है, फैसले का. सबसे पहले मैं बुलाने चाहूँगा प्रदीप जी को. सिदार्थ और अनगा. इसमें कुछ ताजुब की बात नहीं है, कि प्रदीप, सिदार्थ और अनगा. आप तीनों की डिश इस चालेंज में टॉप पर है. The best dishes of this challenge. Congratulations. लेकिन, आप तीनों में से सिर्फ एक ही हम को खोगा, जिसे इस पूरे हफ़ते आराम मिलेगा. यानि, कोई चालेंज नहीं, no elimination, 100% safe. आज की वो डिश है, आणागा. It was a very surreal feeling. कि एहली चालेंज पे मेरी बिश बेस सादिक होना, it's an incredible feeling. चलिए, अब मैं भी अपने सामने तीन होमकुक्स को बलाउंगा. I'm very scared की I might be the worst dish, but I'm just hoping and praying की कोई एसा एक और हो, जिसे मेरे से भी खराब बनाई हो. Dinesh, अगे आई. वाट, अभी वो पिछले चालेंज में उसका बेस डिश था और इसको एड्वांटेज मिला था. आशिमा. अश्विद. आप तीनों किडिश इस चैलेंज में सबसे कमजूर थे. जब कोई उमीद रखता है कि आप कुछ बहुत अच्छे से बनाओ के और एड्वांटेज भी दे दिया, सब कुछ दे दिया, फिर भी ये देश अच्छा नहीं बना, वो उमीद मुझे नहीं तोड़ना था, और आज वो टुद किया. वो होमकुक जो सीधा इलिमिनेशन चैलेंज में जाएगा, वो है अश्विन. अश्विन, आज आपकी डिश सबसे वीकेस थी. अज़िमिनेशन, आपका अगला चैलेंज है वापस गेम में आने का. अगले हफ़ते अच्छा, अगले हैं. अगर आपको ये चैलेंज मुश्किल लगा था, तो हमारा अगला चैलेंज बहुत मुश्किल बोने वाला है. अगले हफ़ते आमूल प्रिजेंज मास्टर शेफ इंडिया में हम देखेंगे. हर पेर को उस रीजन की उस क्लासिक डिश को री इन्वेंट करना है. जिस दिश की नकल आपने करनी है, वो मेरी सिगनेचर डिश है, खेवर. विसको यूज नहीं कर सकते हैं, यह गेवर तो है इन्वी.